हाय दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर one and only pharmacy. So दोस्तों, आज के वीडियो में देखने जा रहे हैं प्रोस्टाग्लैंडिन्स के बारे में, जो कि है फार्माकोलॉजी क्लासिफिकेशन का एक नया टॉपिक, जिसमें हम डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से। यहाँ पर देखिए उसके नाम दिए जाते हैं, like P G E one का नाम क्या है, पी जी आई टू का नाम क्या है, मिसोप्रोस्टल किसका एनालॉग्स है, वो सब पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो कि ऑटोकॉइड्स है उसके बारे में। सो उसमें दो है, नेचुरल प्रोस्टाग्लैंडिन्स और उसके कुछ एनालॉग्स। तो सबसे पहले देखते हैं नेचुरल प्रोस्टाग्लैंडिन्स कौन कौन से। सबसे पहले आता है हमारा डिनोप्रोस्टोन, प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू उसको बोलते हैं, P G E two, gemeprost, dinoprost P G F two alpha, alprostadil P G E one, prostacyclin P G I two उसको ही बोलते हैं इपोप्रोस्टेनॉल। ये सब हो गए हमारे नेचुरल प्रोस्टाग्लैंडिन्स। उसके नाम में देखिए अल्प्रोस्टाडिल, अल्प्रोस्टाडिल, अल मतलब ए वन, लाइक उसकी शॉर्ट बताता हूँ आपको, ए वन, ए वन मतलब E one, okay. So one मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन ई वन जो होता है, लाइक ये क्या होता है, ईथर फैमिली होती है, ईथर फैमिली की वजह से उसको ए बोलते हैं, एफ मतलब फॉस्फेट फैमिली हो गई। So alprostadil E one, prostacyclin I two, okay. उसके नाम में देखिए आई एन, लास्ट में क्या है, इन, इन मतलब I, I two, okay. Prostacyclin I two, alprostadil E two, dinoprostone F two alpha, F आता है यहाँ पर, और डिनोप्रोस्टोन मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू, जेमेप्रोस्ट, ये सब हो गए हमारे नेचुरल प्रोस्टाग्लैंडिन्स। अभी उसके एनालॉग देखते हैं, कार्बोप्रोस्ट जो कि fifteen methyl P G F two alpha मतलब डिनोप्रोस्ट का ये कार्बोप्रोस्ट एनालॉग से, मिसोप्रोस्टॉल ईस्टर ई वन का एनालॉग से, ई वन मतलब अल्प्रोस्टाडिल, मिस लता बोलते हैं हम उसको, ई टू, ई टू मतलब लेटेनोप्रोस्ट, ट्रेओप्रोस्ट और बेमेटोप्रोस्ट, ये सब हो गए हमारे प्रोस्टासाइक्लिन एनालॉग्स मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग्स, ओके। सो दोस्तों आज के वीडियो में हमने क्या देखा, प्रोस्टाग्लैंडिन्स का क्लासिफिकेशन देखा, उसमें हमने देखा अल्प्रोस्टाडिल, डिनोप्रोस्टॉन, डिनोप्रोस्ट, जेमेप्रोस्ट, ये सब देखा, और उसके कुछ नाम थे E one family, phosphate family, I two family, I two मतलब डिनोप्रोस्टॉन उसके स्टार्ट में देखिए, और उसके कुछ एनालॉग्स देखे लाइक कार्बोप्रोस्ट, वो क्या है, उसका नाम क्या है, fifteen methyl P G F two alpha, misoprostol methyl P G E one ester, latanoprost, आपको पता है कि आई ड्रॉप्स में ये ड्रग्स यूज़ करते हैं, लेटेनोप्रोस्ट मतलब ये जो कि है ई टू का एनालॉग्स है, ई टू मतलब हमारा डिनोप्रोस्टन हो गया, फिर ट्रायोप्रोस्ट और बेमेटोप्रोस्ट। सो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्लासिफिकेशन के साथ। ऐसे Pharmacy और Pharmacology और GPAT NIPER की वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.